तो now we will see what role schools can play in prevention of students' sexual abuse by teachers. देखिए, जब हमें पता चल गया है कि असातिज़ा भी ऐसा कर सकते हैं, तो इदारे का फ़र्ज़ है कि वो ऐसे इंतज़ामात करे कि बच्चों को इस तरह का नुकसान कोई ना पहुंचा सके। So a teacher can not be allowed to sit in privacy with a student. आप ऐसा कोई सिचुएशन पैदा ही ना करें कि बच्चा उस्ताद के साथ कहीं भी अकेला हो। School should ban the activities like sending a student alone to the teacher's office or house. तो एक तो असातिज़ा को ये इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि वो बच्चों को अकेला घर बुला लें कि जी किताबें लेके मेरे पास पढ़ने के लिए आ जाओ, या मुझे किसी चीज़ के काम की ज़रूरत है, मेरे काम के लिए आ जाओ। किसी तरह से भी बच्चे को स्कूल से बाहर ना निकलने दिया जाए और उस्ताद की तरफ उसको नहीं जाना है अकेले में। तो educational institutions should provide training relating to child sexual abuse. अब ये ट्रेनिंग देखिए बच्चों को तो हमने देनी ही देनी है, लेकिन असातिज़ा को भी बताना है कि क्या सही है क्या गलत है, और अगर उनकी तरफ से कोई भी ऐसा एक्शन होता है तो उसकी उनको करार वाकई सज़ा मिलेगी। और बच्चों को बताना इसलिए ज़रूरी है कि उनको पता तो चले कि उनके साथ क्या ठीक हो रहा है और क्या गलत हो रहा है। So education और training approaches should be most frequently proposed through personal training और ऑनलाइन ट्रेनिंग। तो जैसा भी मुमकिन हो फेस टू फेस दे सकते हैं या ऑनलाइन दे सकते हैं। बच्चों को भी ट्रेनिंग दी जाए और असातिज़ा को भी बताया जाए कि उनके लिए भी क्या गलत है और क्या दुरुस्त है। Effective policy change needs to include, अगर हम ये चाहते हैं कि बच्चों के लिए कोई कवानीन ऐसे बना दिए जाएं, ऐसी पॉलिसीज़ बना दी जाएं जिससे उनको इस तरह के नुकसान से बचाया जाए, तो हमें क्या करना होगा? एजुकेशन ऑन चाइल्ड प्रोटेक्शन। ये एजुकेशन हमने असातिज़ा को भी देनी है, बच्चों को भी देनी है, बच्चों के वालिदैन को भी और इंस्टीट्यूशंस के सरबराहान को भी। जितने स्टेक होल्डर्स हैं उन सबको एटलीस्ट पता होना चाहिए कि कहाँ पर बच्चा जो है वो वल्नरेबल है, उसको कहाँ नुकसान पहुँच सकता है। So prevention of situational crime, कोई ऐसी सिचुएशन ही क्रिएट नहीं होनी चाहिए जहाँ पे किसी को मौका मिले कि वो उस मौके से फ़ायदा उठाए। So pre criminal therapeutic intervention for sexual behaviour problem. देखिए, असातिज़ा को शुरू में ही अगर ख़बरदार कर दिया जाए और उनको बताया जाए कि उनका किस तरह का रद्द अमल या अमल बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है या उनके कौन से फ़ेल को क्राइम समझा जाएगा, तो फिर कुछ वो भी आ, उनको पता चल जाएगा और वो भी उससे एहतियात बरतेंगे। मसलन खुदा न खास्ता अगर किसी का जुर्म का इरादा है और उसको शुरू से कवानीन के बारे में बताया जाए, सज़ा के बारे में बताया जाए और ये बताया जाए कि उसकी सारी ज़िम्मेदारी उसी पे होगी, अगर उसको कोई नुकसान पहुंचता है तो वो एहतियात ज़रूर बरतेंगे। Then all teachers should be aware of the policies that they will be immediately dismissed from their job.
तो पहला काम तो ये होगा कि अगर उनसे कोई ऐसा फेल सरजद होता है तो फौरी तौर पर उनको नौकरी से अलग कर दिया जाएगा। देखिए, ये कवानीन बताने ज़रूरी हैं स्टाफ को कि अगर आपकी तरफ से कोई इस तरह की गलती होती है तो उसके ऊपर फिर कोई माफ़ी तलाफ़ी नहीं होगी। Then provide students with relevant information, adequate knowledge and self defence skills. सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि बच्चों को ये तरबियत दी जाए। उसकी वजह यह है कि बच्चे वुलनरेबल हैं क्यों? इसीलिए ना कि वो रिपोर्ट नहीं करते, वो बता नहीं सकते, वो धमकी में आ जाते हैं और इस खौफ से जैसे अगर कोई उनके साथ ज़्यादती करेगा तो उनसे कहेगा कि वो किसी को बताएंगे नहीं, और वो फिर डर के मारे नहीं बताएंगे तो वो मामला चलता रहेगा। सो उनको ये बताना, जो हमने बताया कि गुड टच के बारे में, बैड टच के बारे में उसको बताना है, कहाँ उन्होंने उस्ताद के साथ तन्हाई में नहीं ठहरना, उनके घर नहीं जाना, या कैसे आपके साथ वो ताल्लुकात रख सकते हैं, कैसे नहीं रख सकते, कहाँ उनकी हद है और क्या वो कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, ये सारी चीज़ें तफसील के साथ बच्चों को बतानी ज़रूरी हैं। और फिर ये भी कि वो सेल्फ डिफेंस कैसे करें। फ़र्ज़ करें अगर उनको कोई पकड़ने की कोशिश करता है, वो शोर मचाएं, बताएं लोगों को कि उनके साथ कोई ज़्यादती होने वाली है, ताकि मौके पर उनको रोका जा सके। तो ये ट्रेनिंग बच्चों के लिए करना सख्त ज़रूरी है। होता यह है कि आज से पहले चूँकि ऐसी चीज़ें कम थी निस्बतन जो माजी में, तो ना तो असातिज़ा इसकी तरफ तवज्जो देते थे, ना सरबराहान इदारा और ना वालदैन। लेकिन अफसोस की बात है कि चूँकि अब ये हालात बहुत बढ़ रहे हैं और पाकिस्तान में इस तरह के केसेस बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, और ये प्रोपोर्शन दुनिया से उस हिसाब से ज़्यादा तो नहीं, लेकिन पूरी दुनिया के अंदर अगर कुछ गलत हो रहा है तो ज़रूरी नहीं कि वो पाकिस्तान के अंदर भी इसी तरह से गलत हो। हम चाहते हैं कि हम इन सारे इस तरह के जो नापसंदीदा वाक़यात हैं उनके ऊपर कोई ना कोई एक्शन लें, कोई स्टेप्स लें, और सबसे पहले तो इदारे लेंगे ताकि बच्चों को कम से कम नुकसान पहुंचे, या बेहतर सिचुएशन तो यह है कि ऐसी सिचुएशन से उनको बचाया जाए।